अभी तक हमने जितने भी कंट्रोलर्स बनाए हैं उसमें सिर्फ हम यूजर नेम भेज रहे हैं, पासवर्ड नहीं भेज रहे हैं, यानी कि तो नाम के लिए ही भेज रहे हैं हम यूजर नेम, ठीक है। कोई भी सिक्योरिटी नहीं है अभी हमारे एंड पॉइंट्स में, कोई भी एक्सेस कर सकता है। अगर मैं जाता हूँ जर्नल एंट्री कंट्रोलर में अपने, तो यहाँ पर देखेगा, यहाँ पे सिर्फ मैं यूजर नेम भेज रहा हूँ नाम के लिए, पासवर्ड का कोई फंडा है नहीं फिलहाल। तो अगर मुझे पासवर्ड भेजना हो तो कैसे भेज सकता हूँ? ऑब्वियसली जैसे हम यूजर नेम यहाँ पर भेज रहे हैं ये गलत है, ऐसे नहीं भेजते हैं, ये तो एपीआई का पार्ट है, पाथ पैरामीटर की तरह भेज रहे हैं जो कि गलत है। सिमिलरली पासवर्ड भी हम रिक्वेस्ट पैरामीटर में, पाथ पैरामीटर में नहीं भेजते हैं। तो सर बताइए कैसे भेजते हैं, वही हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। दूसरे शब्दों में बोलूं, हम पढ़ने जा रहे हैं Spring Security. Spring Security एक सिक्योरिटी फ्रेमवर्क है जो कि हैंडल करता है ऑथेंटिकेशन एंड ऑथराइजेशन हमारे Spring Boot प्रोजेक्ट के अंदर। इसका मतलब क्या है? ऑथेंटिकेशन एंड ऑथराइजेशन। ऑथेंटिकेशन का मतलब है कि किसको अलाउ करना है एंड किसको नहीं करना है। जैसे मान लीजिए एक एपीआई है, क्या आप उस एपीआई को एक्सेस कर सकते हैं? तो उसे बोलते हैं ऑथेंटिकेशन। ऑथराइजेशन का मतलब है कि अगर आपको एक्सेस है किसी चीज का तो आप क्या-क्या कर सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मैंने आपको एक्सेस दे दिया है मोंगोडीबी सर्वर का, तो क्वेश्चन है, है ना, कि क्या आप एक्सेस कर सकते हैं? अगर राइट क्रेडेंशियल्स होंगे तो हाँ आप एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। ये हो गया ऑथेंटिकेशन, यानी कि आप ऑथेंटिकेटेड हो गए हैं मोंगोडीबी सर्वर से, ठीक है, यानी कि आप मोंगोडीबी सर्वर के लिए ऑथेंटिकेट हो गए हैं। दूसरा क्वेश्चन ये है कि ऑथेंटिकेट तो हो गए हैं, लेकिन आप क्या क्या कर सकते हो? क्या आपके पास रीड एक्सेस है या फिर राइट भी है या फिर डिलीट भी है? तो ये है ऑथराइजेशन, ठीक है, अच्छी बात है। यानी कि ऑथेंटिकेशन एंड ऑथराइजेशन को हैंडल करने के लिए Spring Security आया। यानी कि जो मैं बता रहा था आपसे कि हम इस वीडियो में पासवर्ड वगैरह ऐड करेंगे तो वो Spring Security की मदद से करेंगे, ठीक है। तो ऑथेंटिकेशन का मतलब यही है, the process of verifying a user's identity, ठीक है। For example user name and password या फिर ईमेल एंड पासवर्ड, किसी किसी के इसमें टू एफ है, है ना, ठीक है। ऑथराइजेशन का मतलब यही है द प्रोसेस ऑफ ग्रांटिंग और डिनाइंग एक्सेस टू स्पेसिफिक रिसोर्स और actions based on authenticated user. वही है कि हाँ भाई क्या क्या परमिशन है, क्या आपके पास रोल है, ठीक है, एडमिन रोल है, रीड रोल है, ऐसे करके। अब Spring Security हमने पढ़ लिया है कि हाँ भाई ये कुछ कुछ होता है कि हाँ भाई ऑथेंटिकेशन ऑथराइजेशन करके कुछ चीजें होती हैं, यानी कि हमें यूजर नेम पासवर्ड अगर ऐड करना है तो हाँ हम Spring Security का यूज करेंगे, अच्छी बात है। लेकिन Spring Security को हम कैसे ऐड करें? पहले ऐड करेंगे ना फिर यूज करेंगे। तो वही लिखा हुआ कॉन्फ़िगरेशन कैसे करना है। मात्र इस डिपेंडेंसी को डालते ही, इस डिपेंडेंसी को डालते ही आपके एंड पॉइंट्स जितने भी हैं वो सिक्योर हो जाएंगे, कोई भी एक्सेस नहीं कर पाएगा उनको, Without right user name and password. ठीक है, बाय डिफॉल्ट यही होता है, जैसे ही जैसे ही आप डालेंगे सारे एंड पॉइंट सिक्योर हो जाएंगे। ठीक है, वही लिखा हुआ है। Once the dependency is added, Spring Boot's auto configuration feature will automatically apply security to the application. ठीक है, by default Spring Security uses HTTP basic authentication. अच्छा, मैंने अभी आपको ये चीज बताई है कि हाँ भाई Spring Security है, बहुत बढ़िया चीज है। ठीक है, ऑथेंटिकेशन ऑथराइजेशन ऐड कर दी है, अच्छी बात है। उसको ऐड करने के लिए हमने डिपेंडेंसी डाली अपने pom.xml में, अच्छी बात है। फिर मैंने आपको बताया बाय डिफॉल्ट क्या होता है कि सारे एंड पॉइंट जो है वो सिक्योर कर देगा वो। ठीक है, अच्छी बात है, यानी कि हर एंड पॉइंट को एक्सेस करने के लिए आपको यूजर नेम पासवर्ड की आवश्यकता पड़ेगी। फिर बोल रहा है कि जो ऑथेंटिकेशन, ये ऑथेंटिकेशन ही है ना कि हाँ भाई यूजर नेम पासवर्ड की जरूरत पड़ेगी, ये क्या ऑथेंटिकेशन है। अच्छा, तो बोल रहा है जो बाय डिफॉल्ट हुआ है वो HTTP basic authentication हुआ है। अब इसका मतलब क्या है बेसिक ऑथेंटिकेशन? बेसिक ऑथेंटिकेशन का मतलब है कि क्लाइंट जो है वो एक हेडर भेजता है, यानी कि अगर मेरे को, मेरे पास एक एपीआई है, ठीक है, अगर मेरे को एक्सेस करना है, जैसे पोस्टमैन से अपन गेट के कॉल भेजते थे कि किसी के यूजर की जर्नल एंट्रीज चाहिए तो गेट राम ऐसे करके भेजते थे, लेकिन अब नहीं होगा। पहली बात राम कोड आई, ठीक है, यहाँ पर हम यूजर नेम ऐसे नहीं भेजेंगे। ठीक है, मान लीजिए कोई कंट्रोलर एबीसी, तो अब उस रिक्वेस्ट के साथ जब हम एंड पॉइंट हिट करेंगे तो एक हेडर भेजना पड़ेगा। ठीक है, भेजेंगे, कोई दिक्कत नहीं, अगर नहीं पता है तो भेजेंगे, खुद से भेजेंगे हम। तो वही लिखा हुआ है the client sends authorization header, एक हेडर भेजता है। देख रहे हो ये हेडर से ना यहाँ पे, यहाँ पर, यहाँ पर क्लाइंट जो यानी कि हम भेजेंगे, क्या भेजेंगे भाई, ये भेजेंगे पूरा पूरा as it is, authorization key and उसकी वैल्यू क्या, बेसिक, एंड then क्या, encoded string. The server decodes the string, extract the user name and password, verifies them, if they are correct access is granted, otherwise an unauthorized response is sent back. जो बता रहा हूँ ना basic encoded string, encoded string कैसी होती है, यूजर नेम कॉलन पासवर्ड, ठीक है, इसको हम बेस 64 में एनकोड कर देते हैं। ठीक है, वही लिखा हुआ है by default all end points will be secured, Spring Security will generate a default user with a random password that is printed in console logs on startup. By default अगर आपने खुद से कोई यूजर क्रिएट नहीं किया है, हम देखेंगे कैसे करते हैं, तो spring जो है खास आपके लिए, आपके आराम के लिए एक रैंडम पासवर्ड जो है वो कंसोल में प्रिंट कर देगा, आप यूज कर सकते हो उसको। Obviously you can also configure user name and password in your application dot properties, लेकिन हम तो डीबी में रखेंगे क्योंकि हमारे सारे यूजर्स जो हैं वो डीबी में पड़े हुए हैं, हम पता है एटलस पे डाल दिया था अपन ने। लेकिन अगर फिर भी आपका मन कर रहा है, ठीक है, किसी रीजन से कि हाँ भी मेरे को एप्लीकेशन प्रॉपर्टीज में डालनी है, तो आप spring dot secure dot user dot name करके यूजर नेम डाल सकते हो एंड डॉट पासवर्ड करके पासवर्ड डाल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक बार करके देख लेते हैं ना, आगे बढ़ने से पहले ये सब करके देख लेते हैं। ये है हमारा कंट्रोलर, अच्छी बात है, चला के देख लेते हैं एक बार इसको। ठीक है, चल गया है। पोस्टमैन में जाते हैं, गेट जर्नल्स करके राम एक यूजर बनाया था हमने, ठीक है। अब ये जो डीबी है ना, ये लोकल पे नहीं है, ठीक है, ये AWS पड़ा हुआ है, ठीक है भाई, ठीक है। तो pom.xml में जाके इसको चिपका देते हैं, ठीक है। मेवन रीलोड, ठीक है, एक बार रीस्टार्ट कर लेते हैं अपना सर्वर, है ना। इस डिपेंडेंसी को देखेगा, फिर हमारा ऑटो कॉन्फ़िगरेशन काम में आ जाएगा एंड सारे एंड पॉइंट जो हैं वो सिक्योर हो जाएंगे। अब अगर मैं पोस्टमैन पे जाके इसको सेंड करता हूँ तो अनऑथराइज आ गया, देख रहे हो, फॉरबिडन बोल रहा है भाई यूजर नेम पासवर्ड यूज करिए। अच्छा बाय डिफॉल्ट जो है ना यूजर नेम एंड पासवर्ड, हम देखो यहाँ पे ऑथ है ना, ऑथ यहाँ पे जाएंगे एंड बेसिक ऑथ में जाएंगे। यूजर नेम क्या है, यूजर है, फिलहाल हमने कोई यूजर क्रिएट नहीं किया है, ठीक है ना। ये जो राम यूजर है और ये वाला यूजर दोनों अलग अलग है फिलहाल, ठीक है ना, समझिए भावनाओं को। User name user and password इसने यहाँ पे कंसोल पे प्रिंट किया हुआ, ये रहा देखो, इसको कॉपी करते हैं, पासवर्ड भेज दिया मैंने और सेंड किया, देख रहे हो आ गया, ठीक है। अभी सिर्फ एक यूजर है, उससे सारे एंड पॉइंट्स ऑथेंटिकेट हो गए हैं, ठीक है। अब देखो हमने ऑथ में भेजा है ये सब, ठीक है, लेकिन अगर मैं हेडर पे जाता हूँ, इसको बंद करते थोड़ी देर के लिए, यहाँ पे देखो हिडन है, इस पे क्लिक करता हूँ और देखो सबसे ऊपर ऑथराइजेशन जा रहा है। पोस्टमैन ने ऑटोमेटिकली ऑथराइजेशन करके एक हेडर भेज दिया है, उसके अंदर देखो वैल्यू वही लिखी हुई है बेसिक, और ये क्या है एनकोडेड क्या है हमारे यूजर नेम कॉलन पासवर्ड, ठीक है। अब देखो मैंने बताया था आपको कि यूजर कॉलन उसका पासवर्ड जो कि कंसोल प्रिंट हुआ था, उसको मैंने बेस 64 एक Website है ना बेस 64 एनकोडर, इसको मैं एनकोड कर रहा हूँ बेस 64 में। देखो क्या आएगा, ये आ गया है, ठीक है, और हम यही भेज रहे हैं, देखो, ठीक है, ठीक है। चलिए समझ में आ गया है कि जैसे ही मैंने ऑथराइजेशन में कहानी लिखी वो हेडर में चला गया, अच्छी बात है। चलिए कहानी का सार ये है कि हाँ भाई सारे एंड पॉइंट जो है वो सिक्योर हो गए हैं, लेकिन एक ही पासवर्ड है फिलहाल, है ना, एक यूजर है। तो हमको कस्टमाइजेशन की जरूरत है, अभी तो हमने कुछ किया ही नहीं है, कस्टमाइज करते हैं। एक हमें क्लास बनानी पड़ेगी, एक हमें क्लास बनानी पड़ेगी, ठीक है, कॉन्फ़िगरेशन क्लास। उसकी फोटो आपके सामने है, इसको वर्ड बाय वर्ड समझेंगे ना, वर्ड बाय वर्ड क्यों बना रहे हैं, क्या मतलब है, हर चीज देखेंगे। अच्छा सबसे पहली बात क्या दिख रहा है, ये क्लास है, ये क्या है, क्लास है। अच्छा सिक्योरिटी config क्यों बना रहे हैं, क्योंकि भाई अभी तो सारे एंड पॉइंट्स हो गए हैं सिक्योर, और लेकिन हमें कुछ ही करने हैं, कौन से करने हैं वो भी देखना है। अच्छा और एक ही यूजर है वो भी हमें चेंज करना है, तो इतनी सारी कस्टमाइजेशन है, उन कस्टमाइजेशन को अप्लाई करने के लिए, यानी कि चीज़ों को कस्टमाइज करने के लिए हमें क्लास बनानी पड़ रही है, ठीक है, सिंपल सी बात है। एक्सटेंड कर रहा है ये WebSecurityConfigurerAdapter को, मतलब बताऊंगा अभी। सबसे पहली बात देखेगा यहाँ पर ना EnableWebSecurity Annotation लिखा हो, कॉन्फ़िगरेशन तो है, ठीक है, बीन बनाएंगे, अच्छी बात है। फिर एक Annotation है यहाँ पर EnableWebSecurity, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि भाई ये Annotation जो है ना spring को बताती है कि आप WebSecurity सपोर्ट को एनेबल कर दीजिए, और एक कॉन्फ़िगरेशन के साथ आती है Annotation. लेकिन यार ये डिपेंडेंसी भी तो ऐड करी थी, इससे भी तो spring को ये पता चल रहा था कि हाँ भाई मेरे को Spring Security ऐड करनी है। तो फिर ये Annotation क्या करती है, इस Annotation में खास क्या है, इसका मतलब यह है कि देखो सर मैं अब ना Spring Security को कस्टमाइज करने जा रहा हूँ, ठीक है सर, अच्छी बात है। फिर हम देखते हैं हमने इसको एक्सटेंड कराया हुआ है WebSecurityConfigurerAdapter से। इसका क्या मतलब है, इसका मतलब देखते हैं। WebSecurityConfigurerAdapter is a utility class.
In the Spring Security Framework that provides default configurations and allows customization of certain features. बोल रहा है सर, देखिए कुछ डिफॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन ये हमें देता है एंड कस्टमाइजेशन भी हम कर सकते हैं उन पर। You by extending it you can configure and customize Spring Security for your application needs. ठीक है, देखते हैं। अगर मैं इंटेलिजे में जाता हूँ, क्लास बना ही लेते हैं साथ साथ, यहाँ पे एक पैकेज बनाते हैं, config पैकेज बना रहे हैं ना, config बना रहे हैं, है ना। इसमें अपन सब कॉन्फ़िगरेशन क्लासेस रखेंगे। जैसे कि फिलहाल अभी हम Spring Security की config रख रहे हैं, नाम कुछ भी हो सकता है क्लास का, ठीक है। कॉन्फ़िगरेशन क्लास बना देते हैं इसको ताकि इसके अंदर हम बीन डिफाइन कर सकें, EnableWebSecurity, और इसको एक्सटेंड करा देते हैं, extends WebSecurityConfigurerAdapter। इसके अंदर जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए काफी सारे मेथड्स हैं, जैसे कि क्या है, कॉन्फ़िगर है, बताऊंगा इसका क्या मतलब है। एक ये कॉन्फ़िगर है, इन दोनों का हम इस्तेमाल करेंगे, इन दोनों को मॉडिफाई करेंगे, ठीक है। मॉडिफाई कैसे करोगे, अपना मेथड लिखोगे इनको ओवरराइट करके, ठीक है। वही लिखा हुआ है मैंने, नेक्स्ट कॉन्फ़िगर मेथड एक लिखा हुआ है। तो अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ कॉन्फ़िगर, दो मेथड आ गए यहाँ पर, देखिएगा कॉन्फ़िगर कॉन्फ़िगर, बल्कि तीन आ गए हैं। यहाँ पर मैं एच टी टी पी सिक्योरिटी वाला उठा रहा हूँ, कॉन्फ़िगर HTTP security वाला। ये देखो अभी तो मैं इसी का मेथड कॉल करा रहा हूँ, ओवरराइट करके इसी का कॉल करा लिया, लेकिन ऑब्वियसली यहाँ पे हम अपनी कथा लिखेंगे जो हमें यहाँ पर काम करना है, ठीक है। किसको सिक्योर करना है, किसको नहीं करना है, वो सब हम यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। ठीक है सर, चलते हैं। कॉन्फ़िगर मेथड जो है लिखा हुआ है, this method provides a way to configure how requests are secured. It defines how request matching should be done and what security actions should be applied. कहने का मतलब है कि किस रिक्वेस्ट को आपको सिक्योर करना है, किसको नहीं करना है, ठीक है। और सिक्योर करना भी है तो किस तरह से करना है वो हम इस मेथड में लिख सकते हैं, ठीक है। सबको मिनिमाइज कर देते हैं थोड़ी देर के लिए, फोटो क्लियर कर देते हैं, close all tabs, Spring Security रखते हैं बस, ठीक है। चलिए अच्छी बात है, हमें पता चल गया है अभी कॉन्फ़िगर जो मेथड है इससे हम चीजें कस्टमाइज कर सकते हैं। यार ये इसके अंदर जा क्या रहा है, Spring Security HTTP, ये क्या है, इसका क्या मतलब है? हमने तो बचपन में जब छोटे बच्चे थे इंट ए स्ट्रिंग ए ये सब पढ़ा था, Spring HTTP security type का ऑब्जेक्ट है। अच्छा जाते हैं इसके अंदर, यार आप ना इसका इंस्टेंट पास कर रहे हो और इससे हम क्या कर सकते हैं, इसी से हम सारे फिल्टर्स लगा सकते हैं कि भाई किस रिक्वेस्ट को मेरे को ऑथेंटिकेट करना है, किसको नहीं करना है, और जिसको करना है उसको कैसे करना है, वो इसी की हेल्प से होगा, ठीक है। अच्छा बड़े काम की चीज़ है, ठीक है सर, वही किया हुआ है देखो यहाँ पे मैंने इसी इंस्टेंस का HTTP security के एक ऑब्जेक्ट का, जैसे करते हैं ना student student is equal to student, तो एक ऑब्जेक्ट बनाया, एक इंस्टेंस बनाया, तो HTTP के इंस्टेंस है इसका HTTP security का, ठीक है, उस पर हम खेल रहे हैं। authorizeRequests मैचिंग चल रही है, ठीक है, फॉर्म लॉगिन चल रहा है, सब क्या लिखा हुआ है वो देखते हैं। अब देखिए सबका मीनिंग मैंने यहाँ पे लिख दिया है आपके लिए, ध्यान से देखिएगा, एक एक करके चलते हैं। सबसे पहले आता है HTTP ऑथराइज रिक्वेस्ट, जो कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो, हमने लिखा H T T P authorize request। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है this tells Spring Security to start authorizing the request. बोल रहा है सर देखिए आप स्टार्ट कर दीजिए चीजों को ऑथराइज करना। अच्छा ठीक है, लेकिन मेरे को यहाँ पे ना एक चीज जो है बॉदर कर रही है कि सर यहाँ पर डॉट लगा रखे हैं, अंधाधुंध डॉट लगा रखे हैं, dot authorize request, dot antMatchers, dot permit all, dot any request authenticated. देखो ऊपर ऊपर से मतलब बता देता हूँ एक बार, इसका मतलब क्या है, ऑथराइज कर दी, रिक्वेस्ट ऑथराइज करना स्टार्ट कर दीजिए। फिर कह रहा है डॉट antMatchers, यानी कि देखो हेलो वाले मैच करिए और उनको परमिट ऑल कर दीजिए, यानी कि उन पे क्या है, उन पे ऑथेंटिकेशन नहीं चाहिए। इसके अलावा जो भी रिक्वेस्ट आ रही है डॉट एनी रिक्वेस्ट, उनको ऑथेंटिकेट कर दीजिए। एंड फॉर्म लॉगिन, इसका मतलब क्या है कि एक जब एपीआई हिट होगी और हेलो में नहीं आई यानी कि ऑथेंटिकेटेड है तो उसको एक फॉर्म लॉगिन दिखाना है, ठीक है। Spring Security जो है वो हैंडल कर रहा है, उसने एक एच टी एम एल फॉर्म जो है हमें दिखा रखा है, उस पर यूजर नेम पासवर्ड आ रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ऑब्वियसली ये एक सैंपल है, अपना जो Spring Security का कस्टमाइजेशन होगा वो ऑब्वियसली डिफरेंट होगा। यहाँ पर हेलो वगैरह है, ये सब फालतू है। यहाँ पर हेलो है, ये हम यूज नहीं करेंगे ऑब्वियसली, हम जर्नल कंट्रोल बनाएंगे, यूजर कंट्रोल बनाएंगे, एक एडमिन कंट्रोल बनाएंगे, ये सब करेंगे। अच्छा, जो डॉट आ रहा है इसको बोलते हैं मेथड चेनिंग। Spring Security में आप मेथड चेनिंग कर सकते हैं, जितने भी आपको कॉन्फ़िगरेशन करने हैं, जो भी करना है, डॉट लगाइए, दूसरा कॉन्फ़िगरेशन लगा लीजिए, फिर डॉट लगाइए, कुछ और ऐड कर दीजिए, है ना, समझ आ जाएगा। फिलहाल तो इनका मतलब देख लेते हैं। ऑथराइज रिक्वेस्ट का मतलब समझ में आ गया। फिर क्या बोल रहा है, antMatchers hello, this part specify that HTTP request matching the path hello should be permitted, यानी कि इस पे ऑथेंटिकेशन नहीं लगाना है। फिर लिखा हुआ है dot any request, this is a more general matcher that specify any request जो कि ऑलरेडी मैच नहीं हुई है पहले मैचर्स से, यानी कि हेलो के अलावा, should be authenticated, meaning users have to provide valid credentials to access these endpoints. Dot end लिखा हुआ है, this is a method to join several configurations. ठीक है, मैंने आपको बताया था कि मेथड चेनिंग में क्या करते हैं, काफी सारे कॉन्फ़िगरेशन लिख सकते हैं। तो अगर कोई मेथड जो है वो आपको डायरेक्ट एचटीटीपी पर लगाना है, डायरेक्ट एचटीटीपी पर लगाना है तो एंड लगा दीजिए। इसका मतलब क्या है कि वापस आप एचटीटीपी पे जा रहे हो, ठीक है, समझाऊंगा, फिर से समझाऊंगा जब लिखेंगे, है ना। यहाँ पर आप क्या कर रहे हो, एचटीटीपी मेथड लगाया आपने, ऑथराइज रिक्वेस्ट्स, इसका कुछ रिटर्न टाइप आया होगा, उसके ऊपर आपने लगाया antMatchers dot permit all, इसका कुछ रिटर्न टाइप आया होगा, उस पर आपने लगाया any request authenticated dot end लगाया, डॉट एंड यानी कि आप फिर से एचटीटीपी पर चले गए, आप उस पर मेथड लगा रहे हैं फॉर्म लॉगिन। ठीक है, समझ आ जाएगा धीरे धीरे। फॉर्म लॉगिन का मतलब है this enables form based authentication. By default it will provide a form for user to enter their username and password, जिसमें मैंने आपको बताया था अभी। If the user is not authenticated and they try to access a secured endpoint, they will be redirected to our default login form. फिर से बता दे रहा हूं मैं, permit all request to hello without authentication. फिर लिखा है मैंने, अगर वो हेलो से मैच नहीं करती हैं तो बाकी की जितनी भी रिक्वेस्ट हैं वो ऑथेंटिकेट हो जानी चाहिए। ठीक है सर, बहुत अच्छी बात है। लिखा हुआ है you can access hello without authentication, however if you try to access another endpoint you will be redirect to login form. When we use dot form login method in our security configuration without specifying लॉगिन पेज है ना, ऑब्वियसली अगर लॉगिन पेज हमने अपना कस्टम सुंदर बनाया है तो हम वो भी मेंशन कर सकते हैं। द डिफॉल्ट, यहाँ पर क्या होगा, the default login page becomes active, ठीक है। Spring security provides an inbuilt controller that handles login path. This controller is responsible for rendering the default login form without a get request made to login. समझ रहे बात को? हमने यहाँ एक्सप्लिसिटली नहीं लिखा है स्लैश लॉगिन करके कुछ भी, लेकिन वो समझ जाता है आपने कुछ दिया नहीं है तो मुझे वो एचटीएमएल पेज जो है वो रेंडर करना है, ठीक है। चलिए, आप कभी यूज करेंगे नहीं इसको ना, तो टेंशन मत लीजिए ज़्यादा। सर्वर टू सर्वर कॉल्स होंगी हमारे यहाँ पर spring boot ऐप से, ठीक है। चलिए, सर्वर टू सर्वर यानी कि आपका मान लीजिए फ्रंट एंड किसी और सर्वर पे है, रिएक्ट पे है, ठीक है, तो वो मार रहा है आपके एपीआई को कॉल, ऐसे मान लीजिए, ठीक है, उसका अलग फॉर्म होगा, ठीक है ना। By default Spring security also provides a logout functionality when dot logout is configure, ठीक है। अगर आपने डॉट लॉगआउट कॉन्फ़िगर कर रखा है, a post request to logout ये एंड पॉइंट है, वहां पर जाती है एंड यूजर जो है वो लॉगआउट हो जाता है और सेशन इनवैलिडेट हो जाता है। अब देखिए ध्यान से सुनिएगा, बेसिक ऑथेंटिकेशन जो होता है ना वो बाय डिजाइन स्टेटलेस है। इसका क्या मतलब है कि भाई मैं जो हूं मैं हेडर में भेज रहा हूं यूजर नेम पासवर्ड एनकोड करके, अच्छा सर्वर पे चला गया वो, ठीक है, रेस्पॉन्स मिल गया मेरे को। अब मैं दोबारा से रिक्वेस्ट भेजूंगा ना तो मेरे को दोबारा से सेम काम करना पड़ेगा। अगर मैं सौ बार रिक्वेस्ट भेजूंगा उसको तो सौ बार मेरे को हेडर में यूजर नेम एंड पासवर्ड भेजने पड़ेंगे, जैसे कि हम पोस्टमैन में भेज रहे थे, यहाँ पर देखेगा ये, ठीक है। तो बाय स्टेटलेस का मतलब यही है कि दूसरी रिक्वेस्ट को कुछ नहीं पता है कि पहली रिक्वेस्ट क्या गई थी, समझ आती है बात? सब अलग अलग है इसके लिए। अच्छा ठीक है, अगर मैं बोल रहा हूं अगर बेसिक ऑथेंटिकेशन स्टेटलेस है तो हमने यहाँ पे लॉग आउट का क्या पढ़ा था भाई, तो वही लिखा हुआ है यहाँ पे, है ना। लॉग आउट का क्या मतलब है भाई, अगर बेसिक ऑथेंटिकेशन जो है, जो कि हमने अभी कॉन्फ़िगर किया था वो स्टेटलेस है, तो लॉग आउट का मतलब है, लिखा हुआ है sir, some applications do mix basic authentication with session management for various reasons. समझ रहे बात को, यानी कि मिक्स कर देते हैं कुछ कुछ चीजें, जैसे कि बेसिक ऑथेंटिकेशन स्टेटलेस था लेकिन उसमें उसने सेशन घुसा दिया, वही लिखा हुआ है this isn't standard behaviour and requires additional setup and logic. In such scenario, once user credentials are verified via basic authentication, a session might be established and the client is provided a session cookie. ठीक है, this way client won't need to send authorization header with every request and the server can rely on the session cookie to identify the authenticated user. ठीक है, जब आप लॉगिन करते हो Spring Security से, it manage your authentication across multiple request despite HTTP being stateless. Despite HTTP being stateless, यानी कि ठीक है, हमें पता है कि हाँ भाई HTTP basic authentication stateless होता है, अच्छी बात है, लेकिन Spring Security जो है वो दोनों को मिक्स कर देता है, सेशन मैनेजमेंट को एंड HTTP basic authentication को। लिखा हुआ देखो सर, सबसे पहले सेशन क्रिएट होता है, आफ्टर सक्सेसफुल ऑथेंटिकेशन एक HTTP सेशन फॉर्म हो जाता है, your authentication details are stored in this session. ठीक है, सेशन का क्या मतलब है? सेशन यानी कि कुछ चीजें याद रखना, उसको सेशन बोलते हैं। समझ रहे बात को? मान लीजिए कुछ ऐसी।
अनऑथराइज्ड रिक्वेस्ट है, आप गेट की कॉल मार रहे मार रहे मार रहे हैं, उसको कोई मतलब ही नहीं है, वो कुछ याद रख ही नहीं रहा है। समझ रहे बात को? आपको मान लो, मान लीजिए आपने हेलो वर्ल्ड करके कोई कंट्रोल बना रखा है, वो सिर्फ हेलो वर्ल्ड भेजता है आपको, ठीक है, आप एपीआई मार रहे हो मार रहे हो मार रहे हो, उसको कुछ पता ही नहीं है कि पहले रिक्वेस्ट क्या थी, समझ रहे बात को? तो ये क्या स्टेटलेस है, कुछ याद रख नहीं रहा। लेकिन जब वो याद रखने लग जाएगा तो उसको बोलते हैं सेशन क्रिएट कर रहा है वो। तो वही लिखा हुआ है कि सेशन क्रिएट कर देता है। फिर सेकंड पॉइंट लिखा हुआ है session cookie, a J session ID cookie sent to your browser, ठीक है, which gets sent back with subsequent request helping the server recognise your session. देखो पहली बार में आपने यूजर नेम पासवर्ड भेजे, ठीक है भाई, उसने क्या भेज दिया, जे सेशन आईडी करके कुकी भेज दी उसने। तो अब अगली रिक्वेस्ट में आप जे सेशन कुकी वो जो आई थी वो आप भेजोगे, ठीक है। Using J session ID Spring Security fetch your authentication details for each request, ये बात है। अगली बार से वो जे सेशन आईडी का इस्तेमाल करके आपका ऑथेंटिकेशन डिटेल्स निकालेगा। फिर लिखा हुआ है सेशन हैव लिमिटेड लाइफ, ठीक है, obviously if you are inactive past this limit you are logged out, ठीक है, अच्छी बात है। लॉग आउट क्या मतलब है, फिर आता है log out, when logging out your session ends and the relative cookie is remove, obviously. फिर लिखा हुआ है रिमेंबर मी का एक ऑप्शन हम सेटअप कर सकते हैं। इसमें क्या होता है, Spring Security can remember you even after the session ends using a different persistent cookie, typically have longer lifespan. In essence, Spring Security leverages sessions and cookies, mainly session ID, to ensure you remain authenticated across requests. एक बार पोस्टमैन में आते हैं, यहाँ पे देखेगा मैंने भेजी थी ना, ठीक है, यहाँ पे रिक्वेस्ट आ रही थी हमारी सुंदर, ठीक है, मॉर्निंग आ रहा है। अब हेडर में देखेगा यहाँ पे ना ये जे सेशन करके देखो ये रहा जे सेशन आईडी कुकी यहाँ पे भी है, ठीक है, ठीक है सर। तो ये है Spring Security का बेसिक, है ना, बहुत ज्यादा बेसिक। अब, अब हम पढ़ेंगे कि जो हम, हम, जो हमारा यूजर था, अभी तो वो ऐसे ही रखा हुआ है भाई, डिफॉल्ट यूजर है यूजर नाम का, और एंड पासवर्ड जो है वो आ रहा है हमारा कंसोल पर, ठीक है। लेकिन, लेकिन हमारे यूजर तो भाई डीबी में स्टोर है, हमने देखा था एटलस में, ठीक है, तो भाई उन्हीं का इस्तेमाल करते हैं ना। अभी तो क्या हो रहा है, ये यूजर है, ठीक है, ये यूजर है हमारा, और चाहे राम हो चाहे श्याम हो, सबकी जर्नल एंट्रीज देख रहा है यार ये तो, तो ये तो गलत है ऑब्वियसली। ये तो एक तरह से एडमिन का पासवर्ड हो गया कि जो एडमिन है वो बंदा बैठा है वो सबके जर्नल एंट्रीज देख रहा है, जो कि ऑब्वियसली गलत है। तो हमें क्या करना है, पहली बात हम एडमिन भी बनाएंगे लेकिन वो ये एंट्रीज नहीं देख पाएगा, उसका कुछ और काम होगा, ठीक है। चलो ये तो दूसरी बात हो गई। लेकिन हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं भाई राम जो है ना वो अपनी एंट्रीज देखे, श्याम जो है वो एंट्रीज देखे अपनी। एंड हमने देखा था पासवर्ड जो है अभी हमारे प्लेन टेक्स्ट में सेव है डेटाबेस के अंदर भी, जो कि गलत है ऑब्वियसली, तो उसको भी हम एनकोड करेंगे एंड then save करेंगे अपने डेटाबेस के अंदर, ठीक है। ये सब कथा हमें करनी है अब, ठीक है ना। अच्छा चलिए स्टार्ट करते हैं। लिखा हुआ है we want our Spring Boot applications to authenticate users based on their credentials stored in MongoDB database. Obviously, this means that our users and their password hashed will be stored in MongoDB. अभी तो ऐसे सेव रखे हैं, ठीक है। And when a user tries to log in, the system should check our provided credentials against what's stored in the database. ठीक है, जब वो यूजर नेम पासवर्ड डालेगा तो वो चेक करेगा कि उसके यूजर नेम पासवर्ड सही है या गलत है। अच्छा, एक चीज मेरे को अभी लगी, एक कमेंट आई थी कि आप तो बस रीड आउट कर रहे हो कि मतलब मैं जो स्लाइड है उसको मैं रीड आउट कर रहा हूँ। हाँ भाई कर रहा हूँ, ये स्लाइड मैंने ही बनाई है और मैं रीड आउट कर रहा हूँ। अगर आपको नहीं पढ़ना है तो वीडियो बंद कर दीजिए। ये सब चीजें जो हैं वो कहाँ लिखूंगा मैं, कंप्यूटर तो हूँ नहीं, मैं अपने अंदर सेव कर लूंगा। तो स्लाइड बनाता हूँ ताकि मुझे चीजें याद रहें, क्या समझाना है। ऑब्वियसली ऐसे लोगों को पढ़ना होता नहीं है, ठीक है, और गंदगी फैलाते हैं, ठीक है सर। तो हमारा जो काम है वो हमें समझ में आ गया कि मान लीजिए हमारे दो यूजर्स हैं, राम एंड श्याम, ठीक है। राम अपनी एंट्रीज देखेगा, श्याम अपनी एंट्रीज देखेगा ऑब्वियसली, और अपने अपने यूजर नेम एंड पासवर्ड डालेगा। अच्छा, और ये जो यूजर नेम पासवर्ड है वो ऑब्वियसली हमारे AWS पे पड़े हुए हैं। तो एक काम करते हैं, पहले पहले एक काम करते हैं, सब कुछ डिलीट कर देते हैं चीजों को, दो यूजर बनाते हैं राम एंड श्याम, और उनकी दो दो एंट्रीज बनाते हैं एंड फिर अपना काम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया कि सब कुछ डिलीट कर देते हैं, इसको भी डिलीट करते हैं एंड जर्नल एंट्रीज को भी डिलीट कर देते हैं फॉर सिक्योरिटी पर्पसेज। एक बार फिर से कंफर्मेशन के लिए ये हमसे दोबारा से कलेक्शन का नाम मांगता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सब कुछ क्लीन हो गया है। ओपन करते हैं इंटेलिजे, ठीक है। एसआरसी के अंदर, मेन के अंदर, java के अंदर config देख लेते हैं एक बार। Spring Security अभी तो पेरेंट वाली ही चल रही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कंट्रोलर देखते हैं, हेल्थ चेक बनाया हुआ है, जर्नल एंट्री कंट्रोलर बनाया हुआ है एंड एक यूजर कंट्रोलर बनाया हुआ है। अब हम इसको अपने अनुसार कॉन्फ़िगर करेंगे, ठीक है। इसको हटाते हैं, जैसे स्लाइड में किया था ऐसे ही करेंगे same. H T T P dot authorize requests, ठीक है, डॉट antMatchers, यहाँ पे एंड पॉइंट दे सकते हैं कॉमा सेपरेटेड, जो हमें क्या करने हैं, ऑथराइज करने हैं। फिलहाल एक काम करते हैं, जर्नल एंट्री कंट्रोलर देखेंगे अगर हम, तो देखिएगा यहाँ पर स्लैश जर्नल यहाँ पर लिखा हुआ है, यानी कि स्टार्टिंग में स्लैश जर्नल आएगा सभी के, तो यहाँ पर लिख देते हैं स्लैश जर्नल, ठीक है, स्लैश एंड बाद में कुछ भी आता रहे, ठीक है। तो इस स्टार का मतलब क्या है कि यहाँ भी बाद में कुछ भी आता रहे, जैसे यूजर नेम, ठीक है, आईडी करके कुछ भी आ जाए, कुछ भी आ जाए, ठीक है, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। इसको बोलते हैं वाइल्ड कार्ड पैटर्न, ठीक है ना। इसका मतलब है कि यहाँ पर कुछ भी आ सकता है, जीरो या फिर मोर कैरेक्टर्स वाले एंड पॉइंट आ सकते हैं, ठीक है, ठीक है। फिर लिखा है डॉट ऑथेंटिकेटेड, ठीक है, और बाकी की डॉट एनी रिक्वेस्ट, उनको परमिट कर दीजिए, बाकी की रिक्वेस्ट को परमिट कर दीजिए। फिर लिखते हैं dot and H T T P basic चाहिए, ठीक है, H T T P basic authentication mechanism, ठीक है। अच्छी बात है, चलिए हमने ये कर दिया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन यूजर वाला पार्ट हमने नहीं लिखा है। हमारे डेटाबेस में अगर हम जाते हैं एंटिटी के अंदर, यूजर के अंदर, तो ये यूजर नेम पासवर्ड लिखे हुए हैं, अच्छी बात है। जर्नल एंट्री कंट्रोल में जाएं तो देखो ये तो गलत ही है ऑब्वियसली, इनको सबको चेंज करना पड़ेगा हमें। और जैसे मैंने आपको बताया कि यूजर नेम एंड पासवर्ड अब हम कैसे देंगे, अब हम देंगे हेडर के अंदर। अच्छा, तो वो कैसे देना है वो आप देखते हैं। ऑब्वियसली ये सारे के सारे कंट्रोलर जो हैं वो चेंज करने पड़ेंगे हमें। स्लाइड्स पे जाते हैं, लिखा हुआ है भाई we want our Spring Boot application to authenticate users based on their credentials stored in MongoDB database. सही बात है। इसका मतलब है कि हमारे यूजर्स और उनके पासवर्ड जो होंगे वो मोंगोडीबी के अंदर रहेंगे, पासवर्ड हैश्ड फॉर्म में होंगे। और जब भी एक यूजर ट्राई करता है लॉगिन करने के लिए तो सिस्टम चेक करेगा क्रेडेंशियल को, ठीक है ना, जो आपने दिए हैं और जो स्टोर्ड है उनसे, ठीक है, मैच करेगा, ठीक है। तो ये स्टेप्स हैं चार, इनको हम बारी-बारी से करेंगे और हमारा जो ऑथेंटिकेशन है वो एनेबल हो जाए। सबसे पहले लिखा है a user entity to represent the user data model, ठीक है, जैसे कि आपके सामने लिखा हुआ ये हमने बना भी दिया है, है ना, ये तो हमने बना रखा है। देखो यूजर एंटिटी अगर मैं खोलूं तो देखो ये रहा user name, password, journal entry, ठीक है, ये तो अपना बिजनेस लॉजिक है, अच्छी बात है, लेकिन ये बेसिक चीजें चाहिए होती हैं। रोल्स की आवश्यकता नहीं है लेकिन डाल देते हैं, यानी कि इस यूजर, देखो दुनिया में बहुत सारे यूजर आएंगे कल को, ठीक है, किसी का रोल होगा भाई यूजर, नॉर्मल यूजर, किसी का हो सकता है एडमिन, ठीक है। तो जब ये एंटिटी एक डॉक्यूमेंट सेव होगा डेटाबेस के अंदर, ठीक है, तो उसमें लिस्ट होगी कि भाई इस यूजर के पास क्या-क्या रोल्स हैं। रोल्स मतलब कि what he is authorised to do, समझ रहे हैं, हमने ऑथेंटिकेशन पढ़ लिया है, ये क्या है, ऑथराइजेशन का पार्ट है कि क्या-क्या कर सकते हो आप, समझ रहे हैं। तो हर डॉक्यूमेंट में रोल्स की एक लिस्ट होगी, वहां पर लिखा होगा कि ये क्या-क्या कर सकता है। धीरे-धीरे समझ में आ जाएगा, अगर अभी नहीं आ रहा है तो ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, घबराइए मत। कुछ नहीं करना है ना, कुछ नहीं करना है। प्राइवेट लिस्ट स्ट्रिंग रोल्स, ठीक है, इसके कॉरस्पॉन्डिंग एक यूजर जब सेव होगा तो उसके पास क्या-क्या रोल है वही हमने यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। एडमिन हो सकता है, यूजर हो सकता है, ठीक है, कुछ भी हो सकता है, यूजर यानी कि नॉर्मल यूजर, ठीक है। चलिए पहला काम हो गया, एक यूजर एंटिटी बन गई है। चलिए दूसरा, दूसरा है repository, repository user repository to interact with MongoDB. ये भी हमने किया हुआ है। अगर हम यूजर रिपोजिटरी में जाते हैं, देखते हैं क्या क्या कर रखा है हमने, बहुत बेहतरीन कर रखा है भाई। Find by user name, find by user name, ठीक है, सेम काम कर रखा है हमने, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए ठीक है, दो काम हो गए हमारे। तीसरा लिखा हुआ है user details service implementation to fetch user details. अच्छा ये तो खास है भाई, Spring Security के अंदर एक यूजर डिटेल सर्विस नाम की एक इंटरफेस है। डबल शिफ्ट किया, यूजर डिटेल सर्विस लिखा, देख रहे हो पहले से ही एक इंटरफेस है यहाँ पर, ठीक है। ये रहा, डाउनलोड सोर्स पे क्लिक किया मैंने तो इसकी कथा भी आ गई है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि सर ये एक इंटरफेस है, इसमें एक मेथड है यहाँ पर, load user by user name. अच्छा, इसका मतलब है कि हमें एक क्लास बनानी पड़ेगी जो इसको इम्प्लीमेंट करेगी। वही लिखा हुआ है यूजर डिटेल सर्विस इंप्लीमेंटेशन, ठीक है, इसको इम्प्लीमेंट करेगी बेसिकली, इसकी परिभाषा लिखेंगे हम, ठीक है। बताता हूँ, देखो सर्विस में गए, एक तो ये थी हमारी यूजर सर्विस, ठीक है, ये अलग है ऑब्वियसली। एक हमें चाहिए, एक दूसरी क्लास ले लेते हैं, कस्टम यूजर डिटेल्स सर्विस I M P L डाल लेते हैं, ऐसा कर लेते हैं ना, ऐसा कर लेते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं user detail service I M P L, that's it, ये उसका इंप्लीमेंटेशन है, ठीक है। लिखते हैं इंप्लीमेंट यूजर डिटेल सर्विस। अब देखो ये जो यूजर सर्विस है ये हमारे बिजनेस लॉजिक में आ रहा है यूज, ठीक है। ये क्या है, ये ऑथेंटिकेशन वाला है, उसमें भी कर सकते हैं लेकिन थोड़ा क्लीन कर लेते हैं, ठीक है। जो इसके अंदर एक मेथड था उसका इंप्लीमेंटेशन ऐड करना होगा हमें। अभी हम रिटर्न नल करा रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। देख लेते हैं स्लाइड्स में। अच्छा, तो ये बोल रहा है कि इसका इंप्लीमेंटेशन दे दीजिए एक, कैसे देना, ध्यान से देखो, वही लिखा है हमने, load user name by user name, इसका एक मेथड है उसका इंप्लीमेंटेशन दे दिया। क्या कर रहा है, यूजर नेम से रिपोजिटरी की मदद से यूजर फाइंड कर रहा है, ठीक, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आ जाता है तो ठीक है, आगे चलो, नहीं तो वो क्या कर देता है, user not found exception throw कर देगा, ठीक है। अच्छा चलिए, मेरे पास मान लीजिए यूजर आ गया, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हम यूजर को बना रहे हैं। क्या कर रहे हैं, यूजर को बना रहे हैं। बताता हूँ क्या बोल रहा हूँ। देखिए सर, सबसे पहले तो, सबसे पहले तो इसको क्या बना लेते हैं, कंपोनेंट बना लेते हैं। देन कर लेते हैं ऑटो वायर। क्या ऑटो वायर करना है, रिपोजिटरी, यूजर रिपोजिटरी को, ठीक है, उसका यूज करेंगे। User repository dot find by user name, user name, alt enter किया, ठीक है, यूजर लिखा मैंने यहाँ पे, if user is not equal to null, तो हम कुछ कुछ करेंगे। देखो ये क्या मांग रहा है, यूजर डिटेल्स मांग रहा है। ये क्या है सर, देखो हम लोड कर रहे हैं यूजर को यूजिंग यूजर नेम, ठीक है, अच्छी बात है। क्यों कर रहे हो बताऊंगा अभी कि इसका इस्तेमाल कहाँ होगा, है ना। ये जो स्लाइड्स में लिखा है कि भाई यूजर चाहिए, एक, एक रिपोजिटरी चाहिए, ठीक है, एक यूजर डिटेल सर्विस इंप्लीमेंटेशन चाहिए, जो कि थर्ड स्टेप जो कि हम कर रहे हैं, ये क्यों चाहिए वही बताऊंगा, ठीक है। अभी यहाँ पर ध्यान दीजिए बस, ठीक है। अच्छा यूजर मेरे पास आ गया, लेकिन इसको तो यूजर डिटेल्स चाहिए सर। यूजर डिटेल्स क्या है, हमारे पास तो यूजर आ गया लेकिन इसको यूजर डिटेल्स चाहिए, तो वही बनाने जा रहे हैं। देखो यूजर, देखो मैं यूजर लिखता हूँ, देखो ध्यान से, पहला आया है हमारा खुद का, ठीक है, जो एंटिटी हमने बनाई थी। दूसरा आया है देखो ये रहा यूजर डिटेल्स, देख रहे हो, पूरा पैकेज के साथ आ गया। Dot builder dot user name देते हैं इसको, जो कि हमें मिला है ऊपर से, user dot get user name, फिर dot password, user dot get password, ठीक है। इसको थोड़ा क्लीन कर लेते हैं। ये डॉट नोटेशन वही है, गेटर सेटर है बेसिकली, कुछ नहीं कर रहे हैं हम। User is user, user is equal to new user, then भी ये कर सकते थे user dot set user name, user dot set password, ठीक है, एक ही बात है। अच्छा देन रोल्स, अच्छा रोल्स चाहिए इसको, कॉमा सेपरेटेड चाहिए, अगर कॉमा सेपरेटेड रोल्स चाहिए इसको, तो यूजर डॉट गेट जो हमारा यूजर था डॉट गेट रोल्स, है ना, इससे अरे में कन्वर्ट हो जाएगा, to array dot to array and then dot build semicolon के साथ, ठीक है, ठीक है। तो ये लिस्ट ली हमने, उसको अरे में कन्वर्ट कर दिया है। ये जिस डेटा टाइप में आपको कन्वर्ट करना है वो आप डेटा टाइप दे दीजिए, वो यहाँ पर आप दे देंगे न्यू स्ट्रिंग, क्योंकि हम स्ट्रिंग के एरे चाहते हैं। जो यहाँ पे इसलिए पास किया है क्योंकि देखो ये रिसाइज कर देगा यहाँ पे, समझ रहे हो बात को। एक न्यू खाली हमने एरे क्रिएट करी है, लेकिन अगर जो गेट रोल्स का साइज है वो जीरो से बड़ा होता है तो उसको रिसाइज कर देगा अपने आप, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। और इसको हम रिटर्न करा देंगे, ठीक है, रिटर्न यूजर, यूजर नहीं हमने कुछ वेरिएबल तो बनाया नहीं है, ऑल्ट एंटर करते हैं, ठीक है, यूजर डिटेल्स, ठीक है, यूजर डिटेल्स का ऑब्जेक्ट बनाया हमने, एंड then return कर देंगे यूजर डिटेल्स, ठीक है। ये तब कॉल होगा जब यूजर मिल गया है, अगर यूजर नहीं मिलता है तो हम कर देंगे थ्रो एक एरर, ये लीजिए throw new user name not found exception, ये भी Spring Security ही प्रोवाइड करता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। एंड ऑब्वियसली जैसे सजेस्ट कर रहा है हम डायरेक्टली इसको रिटर्न करा सकते हैं, एक लोकल वेरिएबल हमारा बच जाएगा, ठीक है सर। ये भी हो गया हमारा कि भाई यूजर एंटिटी बन गई है, यूजर रिपोजिटरी बन गई है हमारी, यूजर डिटेल सर्विस का इंप्लीमेंटेशन बन गया है to fetch user by user name. फिर बोला है देखिए एक कन्फिगरेशन चाहिए आपको सब कुछ इंटीग्रेट करने के लिए। अच्छा हमने तो बनाई थी यार, हमने तो बनाई थी Spring Security, ये देखिए, लेकिन इसमें तो सिर्फ ये लिखा हुआ है कि हाँ भाई ये ये एंड पॉइंट्स हैं, इसमें Spring Security ऐड करनी है, यूजर का कोई नामो निशान नहीं है। तो वही हम अब ऐड करने जा रहे हैं। देखिए जो हमने यूजर डिटेल सर्विस बनाई थी उसको ऑटो वायर करेंगे एंड उसको पास करेंगे कहाँ पर, एक ओवरराइड किया हुए मेथड में जो कि WebSecurityConfigurerAdapter में आता है पहले से, लेकिन हमने ओवरराइड किया है। देखिए यहाँ पे कॉन्फ़िगर है ना, जब हम कॉन्फ़िगर लिख रहे थे तो काफी सारे मेथड आ रहे थे, ठीक है, देख रहे हो कॉन्फ़िगर। एक तो हमने कर दिया एच वाला, एक ही दूसरा है देखो ऑथेंटिकेशन मैनेजर बिल्डर, ये वाला अब हम करेंगे ओवरराइड, ठीक है। ये जो ऑथ इंस्टेंस है हमारा, यहाँ पर हम दे सकते हैं अपनी सर्विस को जो हमने बनाई थी अभी कस्टम यूजर डिटेल सर्विस। हमारा नाम क्या था यहाँ पे, कर लेते हैं उसको auto wire, auto wire private user detail service I M P L, user detail service I M P L. तो ऑथ में हम दे देंगे यूजर डिटेल सर्विस हमारी, ठीक है, यूजर डिटेल सर्विस I M P L, ठीक है, ये दे दिया हमने। फिर हम इस इंस्टेंस में हम पासवर्ड एनकोडर भी दे सकते हैं, पासवर्ड एनकोडर, पासवर्ड एनकोडर बना भी लेते हैं एक छोटी सी बीन हम, ठीक है, बीन पब्लिक बताऊंगा क्या कर रहा हूँ, password encoder, password encoder return कर दीजिए इंस्टेंस किसका, BCryptPasswordEncoder का। चलिए, और यहाँ पर इसको पास कर दीजिए पासवर्ड एनकोडर, दैट्स इट। यहाँ पे हो रहा है काम user related, authentication related, password related. जैसे ही आप पोस्टमैन में यूजर नेम पासवर्ड डालेंगे तो ये देखेगा कि आपने यूजर डिटेल सर्विस कौन सी बनाई हुई है, कैसे मैं यूजर नेम से यूजर ला सकता हूँ, लाकर फिर मैं पासवर्ड मैचिंग की प्रक्रिया स्टार्ट कर सकता हूँ। अब देखिएगा जब आप यूजर सेव करेंगे, ऑब्वियसली अभी तक हम प्लेन टेक्स्ट में पासवर्ड सेव कर रहे थे, लेकिन अब हम हैश में करेंगे। यूजर नेम तो एज इट इज रहेगा, लेकिन यूजर का पासवर्ड हैश्ड फॉर्म में रहेगा, ताकि किसी के पास डेटाबेस का एक्सेस आता है तो यूजर नेम तो देख पाए, पासवर्ड नहीं देख पाए, एक बड़ा सा हैश रैंडम उसको दिखे, ठीक है। अच्छा, तो जब आप यूजर को सेव कर रहे होंगे तो आप एक एनकोडर का इस्तेमाल करोगे, ठीक है। हम यही एनकोडर इस्तेमाल करेंगे, BCryptPasswordEncoder, ठीक है। इसके बारे में पढ़ेंगे, अभी ध्यान रखिए ये क्या करता है, एक पासवर्ड लेगा और उसको रेंडमाइज स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देगा, हैश में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। अच्छा ठीक है, सही बात है, जब आप यूजर सेव कर रहे होंगे तो ये एनकोडर हम यूज कर लेंगे, ठीक है। लेकिन जब हम लॉग इन करेंगे तो यूजर नेम देंगे और पासवर्ड देंगे अपना प्लेन टेक्स्ट, हम हैश थोड़ी देंगे। अच्छा तो यूजर नेम तो दे दिया आपने, लेकिन पासवर्ड आपने प्लेन टेक्स्ट में दिया है, तो प्लेन टेक्स्ट को फिर से उसको हैश में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो वही लिखा हुआ है यहाँ पे। इसी एनकोडर का इस्तेमाल हम फिर से कर लेंगे। आपके पोस्टमैन में दिए हुए पासवर्ड को हैश में कन्वर्ट करेगा ये, एंड then दोनों हैश को कंपेयर करेगा जो यहाँ से निकला है एंड जो डेटाबेस में सेव है, ठीक है। करेंगे फिर से एक बार, घबराइए मत, ठीक है। तो ये चारों पॉइंट्स हमारे टिक हो गए हैं, we are good to go. अपने कंट्रोलर्स को हम सुंदर बनाएंगे, ठीक है। जनरल एंट्री कंट्रोलर, इनको सबको हम अब चेंज करेंगे। अभी जो यूजर नेम हमने पाथ पैरामीटर में दिया हुआ है, अब इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, हम बहुत सिंपल हो जाएंगी चीजें। अब देखिए जर्नल एंट्री कंट्रोलर में खेलने से पहले यूजर कंट्रोलर में जाते हैं। यहाँ पर हम क्या कर रहे थे, एक यूजर क्रिएट कर रहे थे, है ना। ये देखिए गेट ऑल यूजर एंड ये रहा क्रिएट यूजर। एक बार सर्वर चला के देखते हैं। अगर मैं एटलस पे देखूं तो जैसे ही मैंने सर्वर चलाया, इसने देखो कलेक्शन बना दिया है एक यूजर्स का, है ना, क्योंकि हमने पहले भी देखा था इसको इंडेक्सिंग करनी होती है, इसने यूजर्स बना दिया खाली, ठीक है। अब जाते हैं पोस्टमैन में, यूजर के अंदर जाएंगे, टेस्ट हमने बनाया हुआ है एक। आप देखिए कंट्रोल क्या है, एंड पॉइंट ये है यूजर, बस यूजर ही है और पोस्ट की कॉल होगी एंड हम देंगे यूजर इन रिक्वेस्ट बॉडी। तो देखिए यूजर है, पोस्ट की कॉल है एंड राम यूजर नेम है एंड राम ही पासवर्ड है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा जैसे ही मैं अब चलाऊंगा तो क्या होगा आप बताइए, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सेव एंट्री में जाएगा ये और डायरेक्टली हम इसमें सेव कर रहे हैं, जो कि ऑब्वियसली गलत है, ठीक है। क्यों गलत है? क्योंकि हम पासवर्ड को एज it is तो सेव नहीं करेंगे, समझ रहे हैं बात को। हम यूज करेंगे जो कि हमने देखा बीक्रिप्ट एनकोडर का, ठीक है, बीक्रिप्ट एनकोडर का इस्तेमाल करेंगे हम, डायरेक्टली इसको सेव नहीं करेंगे। बीक्रिप्ट एनकोडर क्या है ये, ठीक है, ये Website है, यहाँ पर देखिएगा कोई भी मैं अगर पासवर्ड डालता हूँ, कुछ भी डाल देता हूँ, कुछ भी, और इनक्रिप्ट करता हूँ, देखिएगा यहाँ पर इसका एक हैश जनरेट करता है। तो अगर मैं मान लीजिए पोस्टमैन में भेजता हूँ राम एंड राम, ठीक है, राम इनक्रिप्ट करता हूँ यहाँ पे, तो देखिएगा ये स्टोर होगा जाके, राम नहीं होगा, ठीक है। और मान लीजिए अभी मैं क्या कर रहा हूँ, ये मैं ये मैं क्रिएट कर रहा हूँ यूजर, और फिर जब मैं गेट जर्नल में हेडर के अंदर ऑथ के अंदर मैं यूजर नेम पासवर्ड दूंगा तब भी यही क्रिएट होगा, ठीक है। एंड ये वाली स्ट्रिंग जो है फिर चेक होगी हमारे डेटाबेस के यूजर में, ठीक है। देखते हैं अभी, घबराइए मत, ठीक है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पर एक और मेथड बना लेते हैं, इसको कॉपी करते हैं, ये बाकी जगह भी यूज हो रहा होगा ना, अगर उनको चेंज करना होगा तो बाद में करेंगे, लेकिन फिलहाल एक न्यू एंट्री बना लेते हैं। यहाँ पे लिख लेते हैं सेव न्यू यूजर, ठीक है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, बीक्रिप्ट एनकोडर का इस्तेमाल करेंगे। एक इंस्टेंस बना लिया है ना पासवर्ड एनकोडर का, BCryptPasswordEncoder का एक इंस्टेंस बना लिया है, ठीक, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। पासवर्ड एनकोडर का एक इंप्लीमेंटेशन है ये, समझ रहे हैं, बहुत सारे पासवर्ड एनकोडर होते हैं, उसका एक इंप्लीमेंटेशन क्या है, BCryptPasswordEncoder है, ठीक है, उसका हम इस्तेमाल करेंगे। तो क्या करने जा रहे हैं हम, password encoder, password encoder dot encode, जो कि हम रिक्वेस्ट बॉडी में भेजेंगे उसको एनकोड कर दीजिए, और एनकोड करके वापस से ही आप यूजर में सेट कर दीजिए, यूजर डॉट सेट पासवर्ड, ठीक है, सही बात है, और उसको सेव कर दीजिए। देखो एक बार दिखा देता हूँ आपको चला के, सर्वर स्टार्ट करते हैं, ठीक है, स्टार्ट जर्नल एप्लीकेशन, चलते हैं पोस्टमैन में। अब देखिए यहाँ पे इसको बंद करते हैं, यहाँ पे मैं भेजूंगा। अब देखो ये जो एंड पॉइंट है, है ना, ये सिक्योर्ड नहीं है। सिक्योर्ड यानी कि इसमें हमें ऑथेंटिकेशन की आवश्यकता नहीं है, ये हमने यहाँ पे डाला हुआ है Spring Security. यहाँ पर अगर हम देखें तो बोला हुआ है यहाँ पे कि जर्नल वाले ऑथेंटिकेटेड रहें, बाकी विदाउट ऑथेंटिकेशन जा सकते हैं। अच्छा एक चीज और मिस हो गई है मुझसे, देखिए यहाँ पर हमने सेट पासवर्ड कर दिया है, यहाँ पे हमने रोल नहीं दिया है। अगर मैं पोजो में देखूं तो हमने एक रोल नाम की फील्ड भी ऐड करी थी ना। तो एक काम करते हैं, काम करते हैं अभी के लिए यूजर डॉट सेट रोल्स में एक खाली लिस्ट दे देते हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक रोल होगा यूजर का, ठीक है। फिर से चलाते हैं एक बार। अब हम यहाँ पे सेंड भेजते हैं, फॉरबिडन आ रहा है। अच्छा समझ गया मैं क्यों आ रहा है फॉरबिडन। Spring Security में जाएंगे, यहाँ पे ना एक काम करते हैं, एच टी टी पी लिखते हैं वापस से, है ना, इसी पे कॉल चलाएंगे, H T T P dot C S R F dot disable. बताऊंगा मतलब क्या है। सेंड करते हैं एक बार फिर से, चलाते हैं, सेंड करते हैं, ओके आ गया, ठीक है। इसको एक बार रिफ्रेश करते हैं एटलस को, ठीक है। देखिए यहाँ पर राम स्टोर हो गया है और पासवर्ड देखेगा, पासवर्ड राम स्टोर नहीं हुआ है, राम को कन्वर्ट कर दिया गया है इनटू हैश, ठीक है। जर्नल एंट्रीज खाली है, रोल्स में एक रोल है यूजर नाम का, ठीक है। अब ये देखते हैं कि मैंने ये क्या किया था यहाँ पे, C S R F disable. देखिए बाय डिफॉल्ट Spring Security में C S R F enable रहती है। सी एस आर एफ का मतलब होता है क्रॉस साइट रिक्वेस्ट फोर्जरी। जब C S R F protection enable रहती है तो Spring Security एक्सपेक्ट करती है कि आप एक टोकन भेजेंगे, है ना, रिक्वेस्ट में सी एस आर एफ टोकन आप भेजेंगे, जो कि हमने नहीं भेजा ऑब्वियसली, इसीलिए फॉरबिडन आ रहा था। अब देखिए हम जो एपीआई बना रहे हैं वो स्टेटलेस है, यहाँ पर सी एस आर एफ प्रोटेक्शन की आवश्यकता नहीं है, इसीलिए हमने यहाँ पे डिसेबल कर दिया उसको। लेकिन वो सब तो ठीक है कि हाँ भाई स्टेटलेस है, सर्वर टू सर्वर कॉल जाएगी तो सी एस आर एफ की आवश्यकता नहीं है, लेकिन अगर आपको सी एस आर एफ का मतलब पता ही नहीं है तो ये चीज़ जो भी बताई मैंने ये सब मीनिंगलेस लगेंगी। तो देख लेते हैं कि सी एस आर एफ होता क्या है। सी एस आर एफ एक साइबर अटैक है जहां पर एक मैलिशियस वेबसाइट या फिर प्रोग्राम आपको ट्रिक कर सकता है इनटू सबमिटिंग अ रिक्वेस्ट जो कि आप भरना नहीं चाहते थे, जो कि आप भेजना नहीं चाहते थे। अब मान लीजिए आप दो वेबसाइट पे लॉग्ड इन हैं, ठीक है, मान लीजिए क्या है बैंक की वेबसाइट है, ठीक है, और ये एक क्या है मैलिशियस वेबसाइट है, ठीक है। आपने बैंक की वेबसाइट पे लॉग इन किया है, बहुत अच्छी बात है, तो सेशन क्रिएट हो रखा है, कुकी सेव हो रखी है आपकी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो जो मैलिशियस वेबसाइट है, जैसे मान लीजिए क्या है बटन है, मान लीजिए जैसे ही आप इस बटन पे क्लिक करेंगे तो हो सकता है तो अगर आपने C S R F disable किया हुआ है तो हो सकता है कि जैसे ही आप इस बटन पे क्लिक करेंगे तो क्या होगा, ट्रांसफर एपीआई क्लिक हो जाएगी, पैसे ट्रांसफर करने की एपीआई क्लिक हो जाएगी, ठीक है। तो जो अटैकर है वो आपके अकाउंट से दूसरे के अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर सकता है। ऐसा क्यों हुआ है? क्योंकि आपके ब्राउजर के अंदर कुकी सेव्ड है, उस कुकी का इस्तेमाल करते हुए यहाँ पर अटैकर सेम एपीआई का इस्तेमाल कर सकता है, ठीक है। बैंक की वेबसाइट को ये लगेगा कि हाँ बंदा लॉग्ड इन है तो वही रिक्वेस्ट कर रहा है, ठीक है। लेकिन सीएसआरएफ क्या होता है, सीएसआरएफ रिक्वेस्ट में, ठीक है, मान लीजिए आपकी जो एपीआई है ट्रांसफर वाली उसमें सीएसआरएफ एनेबल्ड है, तो वो रिक्वेस्ट जो है वो एंड पॉइंट जो है वो सीएसआरएफ टोकन एक्सेप्ट करेगी। तो जो मलिशियस वेबसाइट है अगर वो सेम रिक्वेस्ट भेजती है तो उसको रेस्पॉन्स में फॉरवर्ड आ जाएगा, ठीक है, वो एक्सेस नहीं कर पाएगा, हमारे पैसे जो है ट्रांसफर नहीं होंगे। तो जो सीएसआरएफ टोकन है, अगर आप सोच रहे होंगे कि अटैकर जो है वो सीएसआरएफ टोकन भी भेज सकता है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। सीएसआरएफ टोकन को एम्बेड कर दिया जाता है फॉर्म पे ना, जैसे बैंक की वेबसाइट है ये, तो सीएसआरएफ टोकन को फॉर्म पे एम्बेड कर दिया जाता है। For example like hidden field है कोई बैंक की वेबसाइट पे, वहां पर एम्बेड कर दिया जाता है, तो वो कुकी में स्टोर नहीं होता। यहाँ पर ये स्टेटलेस थी, इसलिए हमने यहाँ पे हमने डिसेबल कर दिया है। सर्वर टू सर्वर कॉल होगी, कोई सेशन का लफड़ा नहीं है। लेकिन हमें पता है देखिए कि Spring Security जो है वो सेशन मैनेज करता है, तो उसको भी हम डिसेबल कर देते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो हमने ये स्टेटलेस बना दिया है, session management, session creation policy, और यहाँ पे हमने स्टेटलेस पास कर दिया है, ठीक है, क्योंकि हमने देखा था some applications do mix basic authentication with session management for various reasons, जैसे कि हमारा Spring Security भी कर रहा था, ये सब हमने देखा था, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, जो कि हमने अब डिसेबल कर दिया है। हमने क्रिएट यूजर हमने सीख लिया है कि हाँ भाई हैश्ड में सेव हो गया है पासवर्ड, अब हम प्लेन टेक्स्ट में पासवर्ड सेव नहीं कर रहे हैं। गेट ऑल यूजर करके कोई हम कंट्रोलर नहीं बनाएंगे अभी, ठीक है, ऑब्वियसली उसको एडमिन में बना देंगे। अगर एडमिन देखना चाहता है सारे यूजर्स तो वो कर सकता है, कोई एक पर्टिकुलर यूजर सारे यूजर्स ऑब्वियसली नहीं देखेगा, ठीक है। चलिए अब देखिए यूजर क्रिएट हो गया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये जो एंड पॉइंट है ये पब्लिक है, इसको कोई भी कॉल कर सकता है, ठीक है। अब ये है पुट मैपिंग, यानी कि एक यूजर को अपडेट करने के लिए ऑब्वियसली ये ऑथेंटिकेटेड होना चाहिए। अब देखिए एक प्रॉब्लम आ गई है। प्रॉब्लम ये है कि क्रिएट यूजर को तो मेरे को पब्लिक करना है कि कोई भी एक्सेस कर सके इसे, लेकिन यहाँ पर मैं दो और कंट्रोलर बनाऊंगा, दो और एंड पॉइंट बनाऊंगा, अपडेट का और एक डिलीट का। ऑब्वियसली वो तभी एक्सेस हो जब यूजर लॉगिन हो। तो एक काम करते हैं, इसको हटाते हैं यहाँ पे और एक पब्लिक कंट्रोलर करके बना देते हैं। जो हेल्थ चेक कंट्रोलर बनाया था उसको कर देते हैं रिफ्रैक्टर रीनेम पब्लिक कंट्रोलर, और यहाँ पे इसे मैप कर देते हैं क्लास को रिक्वेस्ट मैपिंग से पब्लिक ठीक है, और इसको उठाते हैं पब्लिक कंट्रोल में डाल देते हैं इसको, क्योंकि पब्लिक कंट्रोल हमारा अनऑथेंटिकेटेड रहेगा, ठीक है। इससे यूजर सर्विस जो ऑटो कर रखी है उसको भी उठा लेते हैं, ठीक है। तो ये पब्लिक रहेगा हमारा, लेकिन हमें यूजर को क्या करना पड़ेगा, ऑथेंटिकेट करना पड़ेगा। तो उसको उठाते हैं स्लैश यूजर को और सिक्योरिटी में जाते हैं अपनी, यहाँ पे डाल देते हैं कॉमा सेपरेटेड एक और end point slash star star, ठीक है। चलिए, तो अब मैं क्या करने जा रहा हूँ, एक अपडेट यूजर को, तो अब मैं क्या करने जा रहा हूँ, इस पे ऑथ ऐड करूंगा और एक और मेथड ऐड करेंगे डिलीट यूजर का, ठीक है। अभी देखिए इसमें क्या क्या दिक्कतें हैं। पहली दिक्कत क्या है कि हम पाथ पैरम में यूजर नेम भेज रहे हैं जो कि गलत है, ठीक है। इसको हटाते हैं यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, जब यूजर नेम यहाँ से नहीं आएगा तो और कहाँ से आएगा भाई, बताता हूँ ना, देखो ध्यान से। ये मैंने क्या कर दिया है, ऑथेंटिकेट कर दिया है, यानी कि अगर मैं कलेक्शंस में जाता हूँ, इसका नाम बदल देते हैं ऐड, इसको कॉपी कर लेते हैं, डुप्लीकेट कर लेते हैं बेसिकली, उसका नाम कर देते हैं अपडेट। ये होगी पुट की कॉल। अच्छा, ऐड का तो हमने ढांचा बदल दिया था, तो ये था पब्लिक एंड क्या था भाई, पब्लिक कंट्रोल में। अच्छा, यहाँ पे कुछ डाला नहीं है ना मैंने, पोस्ट मैपिंग यहाँ पर कर देते हैं क्रिएट यूजर, ठीक है। तो क्रिएट यूजर का एंड पॉइंट ये हो गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब आते हैं इस पे, है ना, ये अब ऑथेंटिकेट कर दिया मैंने, है ना, ये मैंने ऑथेंटिकेट कर दिया, ठीक है। अच्छा, तो I need some credentials, है ना, यहाँ पे मैं बेसिक ऑथ सेलेक्ट करूंगा और यहाँ पे अपना यूजर नेम पासवर्ड भेजूंगा, ठीक है। हमें पता है राम ने जो पासवर्ड सिलेक्ट किया था वो क्या था, राम ही था, और उसका यूजर नेम भी राम ही था, ठीक है। चलिए, कहने का मतलब है कि जिस यूजर नेम पासवर्ड से मैं इसको हिट करूंगा, जिस यूजर नेम एंड पासवर्ड से मैं इस एपीआई को हिट करूंगा, वो मेरे पास यहां पर ऑटोमेटिकली आ जाएगा। समझ रहे हैं बात को, कुछ पास करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। वो कैसे आएगा, वो आएगा देखो सिक्योरिटी कंटेक्स्ट होल्डर से। ऑब्वियसली इतनी सारी कथा लिखी हुई है हमने यहाँ पे Spring Security में, ठीक है। तो जब कोई यूजर ऑथेंटिकेट होता है तो उसकी तो उसकी डिटेल्स कहाँ पे स्टोर होती हैं, सिक्योरिटी कंटेक्स्ट होल्डर के अंदर। यहाँ पे गेट कंटेक्स्ट मेथड लिया हमने, यहाँ पे गेट ऑथेंटिकेशन लिया, ठीक है, इसको वेरिएबल में सेव किया, ऑथेंटिकेशन, ठीक है। कोई आवश्यकता नहीं है याद करने की, घबराइए मत, परेशान मत होइए। गेट ऑथेंटिकेशन डॉट गेट, यहाँ पे आ रहा है, देखो नेम आ रहा है, ये क्या है नेम, यही है हमारा यूजर नेम, ठीक है। पासवर्ड की जरूरत है नहीं, क्यों? क्योंकि यहाँ तक भाई वो तभी आया है जब ऑथेंटिकेट हो गया होगा, समझ रहे बात को। इसने यूजर नेम पासवर्ड भेजा, ठीक है भाई भेज दिया, ये हैश में कन्वर्ट हुआ, हो गया भाई, ठीक है, हैश में कन्वर्ट हो गया। और फिर यहाँ पे ये चेक भी हो जाएगा कि उसका हैश जो आया है और जो डेटाबेस में हैश रखा हुआ है राम का, वो मैच आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर मैच है तो हाँ भाई लॉग इन करने दीजिए, नहीं तो फॉरबिडन फेंक दीजिए वापस, ठीक है। ये जो मैचिंग का है वो कोड सब लिखा हुआ है इसके अंदर, ये Spring Security अपने आप हैंडल कर लेता है। अब देखो यूजर नेम आ गया मेरे पास और कुछ करने की आवश्यकता है नहीं, ऑथेंटिकेट तो हम ऑलरेडी हो ही गए हैं, ठीक है, बस अब अपडेट करना है, अरे बात। और यूजर इन डीबी नल हो गई नहीं, समझ रहे बात को। तो इसको हटाते हैं, चेक को, इसको बंद करते हैं, फिर से चलाते हैं एक बार, देखते हैं है ना ये ऑथेंटिकेशन चल भी रहा है हमारा या नहीं चल रहा है, ठीक है। इसको एक काम करते हैं, डीबगर चलाते हैं एंड यहाँ पर पॉज करते हैं एग्जीक्यूशन। पोस्टमैन में गए हम, सेंड किया, ठीक है, एग्जीक्यूशन हो गया है। पॉज हमारा नेक्स्ट लाइन नेक्स्ट लाइन देखो ऑथेंटिकेट हो गया है, राम आ गया है। समझ आ रही है बात? अच्छा यूजर इन डीबी को मैंने क्या कर दिया है अब, उसमें सेट पासवर्ड कर दिया है, ठीक है। अच्छा एक चीज है, अब देखो यूजर इन डीबी मैंने क्या कर दिया है, बदल दिया है, यूजर नेम आ गया है, पासवर्ड आ गया है, और इसी को मैं सेव करने चला जाऊंगा डायरेक्ट नहीं, डायरेक्ट नहीं, यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, पासवर्ड एनकोडर इस्तेमाल किया है मैंने। अच्छा ठीक है, यूजर इन डीबी देखा मैंने, ठीक है, राम आ गया, राम आ गया, अच्छी बात है। फिर जाते हैं सेव एंट्री में, सेट पासवर्ड, ठीक है, उसने यूजर को लिया जो राम था, जो हमारा नया पासवर्ड था उसको फिर से हैश में कन्वर्ट कर दिया, सेट कर दिया, एंड रोल्स को सेट कर दिया है उसने यूजर he, and save करा देगा वो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कुछ नहीं होगा, ठीक है। हमारा जो यूजर है वो अपडेट हो जाएगा, लेकिन हमने कुछ किया नहीं है, राम राम ही है। फिर से सेंड करता हूँ, फिर से अपडेट करने की कोशिश करता हूँ, फिर से अपडेट कर दिया उसने, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर मैं पासवर्ड बदल देता हूँ, देखो अब मैं लिख देता हूँ यहाँ पे एबीसी, ठीक है। अब देखिए अनऑथराइज्ड आ रहा है। अब देखिए हम बॉडी में तो राम राम ही भेज रहे हैं हर बार, ठीक है, कोई कुछ चेंज कर नहीं रहे हैं और पुट कॉल चला रहे हैं। तो एक काम करते हैं, इसके पासवर्ड को अब एबीसी कर देते हैं, ठीक है, स्मॉल में एबीसी कर देते हैं और यूजर नेम को भी स्मॉल में कर देते हैं राम। अब सेंड करते हैं, नो कंटेंट आ गया है। और अगर मैं जाता हूँ एटलस पर रिफ्रेश करते हैं अगर हम, तो यहाँ पर देखेगा ये तो अभी भी राम है, ऐसा क्यों भाई? पोस्टमैन में मैं ऑथराइजेशन में राम राम भेज रहा हूँ, बॉडी में राम एंड एबीसी भेज रहा हूँ, सेंड किया, अनऑथराइज्ड आया है इस बार। एक बार फिर से रिफ्रेश करते हैं। अच्छा सही तो हो गया था, सही तो हो गया था, स्मॉल राम और यहाँ पे एबीसी लिखा हुआ है, ठीक है। तो देखो अब मैं दोबारा से अगर कुछ रिक्वेस्ट भेजूंगा ना तो अनऑथराइज्ड आ रहा है, क्योंकि अब हम गलत पासवर्ड भेज रहे हैं। स्मॉल में आर एम एंड पासवर्ड में अब एबीसी जाएगा, ठीक है। तो हमारा ऑथराइजेशन अब काम करने लगा है, बहुत ही बेहतरीन। देखिए अब चल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर एक गड़बड़ हुई है स्टार्टिंग में जब हम पासवर्ड एनकोडर का इस्तेमाल कर रहे थे। मैंने एक मेथड तो बनाया था यहाँ पर, लेकिन यूज नहीं किया है। करेंगे धीरे धीरे करेंगे सबको। हाँ ये हो गया है हमारा कि हाँ भाई मैं एक क्रिएट यूजर कर रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं हो रही है, मक्खन चल रहा है, ठीक है। यूजर कंट्रोलर में जाते हैं तो हमारा ये अपडेट यूजर भी बढ़िया चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। एक और कर लेते हैं, डिलीट यूजर और कर लेते हैं, ठीक है। कॉपी पेस्ट कर देता हूं मैं फटाफट से। ऑथेंटिकेशन ले लिया हमने कंटेक्स्ट से, एंड हम क्या करेंगे, यूजर सर्विस का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे कोई मेथड है डिलीट करने का, डिलीट बाय आईडी है, अच्छा तो एक और कर लेते हैं, डिलीट बाय यूजर नेम भी कर लेते हैं, बल्कि डायरेक्टली रिपोजिटरी को ऑटो वायर कर लेता हूँ मैं फटाफट, ठीक है ना। कहाँ गया यूजर कंट्रोल, किधर गया, ये रहा। यहाँ पे ऑटो वायर कर लेते हैं डायरेक्ट रिपोजिटरी को, एंड यहाँ पे यूज, यहाँ पे कर लेते हैं user repository dot delete by user name. यहाँ पे ऑथेंटिकेशन डॉट गेट नेम, ठीक है, बस। अच्छा एक मेथड बना देते हैं अब डिलीट बाय यूजर नेम करके रिपोजिटरी के अंदर जाते हैं, यूजर रिपोजिटरी के अंदर, ठीक है। चलिए that's it, ठीक है। तो देखो यहाँ तक एग्जीक्यूशन तभी आएगा जब यूजर ऑथेंटिकेट हो चुका होगा, सिंपल सी बात, ठीक है। अच्छा यूजर हमने क्लास से ही मैप कर दिया है, तो यहाँ पे यूजर की जरूरत नहीं है, that's it, ठीक है। चलिए तो हमारे दो एंड पॉइंट्स तैयार हो गए हैं, एक अपडेट का एंड एक डिलीट का, एंड क्रिएट तो हमने पब्लिकली कर ही रखा है, ठीक है। ये दोनों एंड पॉइंट हो गए हैं सिक्योर हमारे। तो इस तरह से हम सिक्योरिटी ऐड कर सकते हैं in our Spring Boot project, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो से हम जर्नल एंट्री के साथ खेलेंगे, ठीक है, इनको सुधारेंगे।